Hello everyone, welcome to NEET pe Jeet series at LearnoHub. मैं हूं अद्रिज और मेरे साथ आप पढ़े हो physics for NEET only at LearnoHub.com, जहां पे आपको मिलते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के सारे लेक्चर्स, सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री। स्टूडेंट, NEET सीरीज में फिजिक्स का अगला चैप्टर है Waves. इस चैप्टर को हम तीन पार्ट में कवर करेंगे। पहला पार्ट हम Waves को समझेंगे, वेलोसिटी को समझेंगे, टाइप्स ऑफ वेव मोशंस को समझेंगे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो Waves किसे कहेंगे या फिर वेव एक क्या है? तो जनरली अगर बहुत ही सिंपल भाषा में बोला जाए तो वेव एक काइंड ऑफ डिस्टर्बेंस है। इस डिस्टर्बेंस इन अ मीडिया जिसके थ्रू एनर्जी ट्रांसफर हो रही है। बट ये एनर्जी कैसे ट्रांसफर हो रही है? कोई एक पार्टिकल जिसकी एनर्जी ट्रांसफर अगर हो रही है तो वो पार्टिकल खुद नहीं मूव कर रहा है, थ्रू वेव ये एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, ठीक है। सिंपल सी भाषा में ये कह सकते हो। तो एक बार समझते हैं, so wave is a disturbance और oscillation, okay, now that travels through space and time transferring the energy without the physical displacement of the particle और the of the matter, right. कहीं पे भी अगर, अच्छा मैं कुछ एग्जांपल दूंगा तब और, और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि वेव क्या है। Okay, waves can take on various forms and exist in, uh, like exist in wide range of context. Okay, कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल एक वाटर में Waves देख सकते हो, अगर, अगर एक वाटर रेस्ट पे है, उस पे एक ड्रॉप गिर रही है, अगर कोई भी बूंद है तो आप देख सकते हो ये रिपल्स ऑफ वाटर जो क्रिएट होते हैं, तो ये क्या है? Waves है। और इससे क्या ट्रांसफर हो रही है? एनर्जी ट्रांसफर हो रही है। यहां पे अगर मैं एक सिंपल सा एक पेपर का बोट लगा के रखूं, ठीक है, और वाटर को रेस्ट पे रखता हूं, ये सिंपल सा एक पेपर बोट है और वाटर को क्या किया मैंने, रेस्ट पे रखा। अब यहाँ पे अगर मैं एक ड्रॉप डालूं तो क्या होगी, बोट ये जो है आगे की तरफ मूव करने लगेगी। क्यों? क्योंकि इसे एक पुश मिलेगा, राइट, इसे एक एनर्जी मिलेगी जो इसे मूव करने में हेल्प करेगी। वो पुश आई कहां से? वो आई इस रिपल से। इसका मतलब क्या, यहाँ पे एक एनर्जी ट्रांसफर हुआ। बट सपोज करते कि यहाँ पे एक वाटर की एक मॉलिक्यूल है, राइट, या फिर वाटर की जगह कुछ और हम, अ, कंसीडर कर सकते हैं कि एक पार्टिकल है, राइट, वो अपने मीन पोजीशन पे ऑसिलेट हो रही है, तो इसकी जो एनर्जी है ट्रांसफर हो रही है just because of vibration, just transfer हो रही है इसके नेक्स्ट पार्टिकल में, फिर नेक्स्ट पार्टिकल में। तो ऐसे एनर्जी ट्रांसफरेशन, एनर्जी का ट्रांसफर होता रहता है। बट ये पार्टिकल उठ के जाके ये फोर्स नहीं लगाएगा या फिर ये एनर्जी नहीं देगा। So that is called without the physical displacement of the matter. समझ में आया ये क्या था? ये था वाटर वेव का एग्जाम्पल। इस तरह से काफी सारे दूसरे हम एग्जाम्पल्स भी कंसिडर कर सकते हैं, जैसे कि Sound Wave.
राइट। जो साउंड ट्रैवल करती है हमारे कानों तक आती है, राइट। किस तरह से ट्रैवल करती है, गाना कहीं और बज रहा होता है, सुनाई हमें कहीं और देता है, तो कैसे? क्योंकि वो Waves ट्रैवल की, Waves के थ्रू साउंड एनर्जी जो है हमारे कानों तक आई, फिर हमारे कान, कान के अंदर जो ईयर ड्रम्स है उसको वाइब्रेट किया, तब जाके हमें साउंड सुनाई दिया, ठीक है। इस पे भी आएँगे हम, इस पे डिटेल Sound Wave के बारे में डिटेल में एनालिसिस करेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ओके, फिर आ जाती है क्या light waves, right. Light waves की एक व्हाइट लाइट है जो कि Waves में टूट रही है, right. Light is an electromagnetic wave हम कंसीडर करते हैं। ये ऑप्टिक्स जब पढ़ेंगे तब मैं बहुत अच्छे से समझाऊँगा। तो इस तरह के बहुत सारे हम एग्जाम्पल्स ले सकते हैं एक वेव का क्या होता है। जनरली जो वेव होती है वो तीन तरह के हम कंसिडर कर सकते हैं, थ्री टाइप्स ऑफ Waves. क्या क्या? Mechanical wave, electromagnetic wave and matter wave. Mechanical wave बोले तो मैकेनिकल Waves मतलब कुछ इस तरह से। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे जैसे मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं तो यहाँ पे क्या करिए, ये जो रोप है इसको मैं एज अ वेव देखो ये जा रही है, ठीक है। इसमें हर एक Particle अगर मैं सपोज करता हूं ये रोप जा रही है तो रोप की ये जो Particle है ये अपने पोजीशन पे ही ऊपर नीचे हो रही है, ये वेव रस्सी तो कहीं मूव करके नहीं जा रही है, ठीक है, रस्सी तो कहीं मूव करके नहीं जा रही है, ओके। लेकिन Waves एक क्रिएट हो रहा है, कैसे? क्योंकि हर एक Particle अपने अपने पोजीशन पे ऑसिलेट हो रहा है, ऑसिलेट हो रहा है, इस वजह से ये Waves देखो क्रिएट हो रही, ठीक है। इसे कहते हैं मैकेनिकल वेव। मैकेनिकल Waves मतलब कुछ भी मटेरियल का वेव, जो अगर मटेरियल में वेव क्रिएट हो रही हो तो उसे हम मैकेनिकल वेव कह सकते हैं, ओके। नेक्स्ट आती है क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मतलब कि जैसे कि ईएम, ईएम वेव जो जिसे हम लाइट को अभी मैं कह रहा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Waves, इसमें क्या है, electric wave and magnetic wave, मतलब इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक ये दोनों आपस में 90 डिग्री बना के ये वेव मूव करती है, राइट। ये इसी के थ्रू लाइट, यही लाइट है actually, light is a electromagnetic wave. तो सपोज करते हैं ये लाइट है और लाइट की पाथ है कुछ इस तरह से लाइट ये मूव कर रही है, हम कह सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Waves. इसके बारे में और डिटेल में जानेंगे जब हम ईएम Waves को पढ़ेंगे, ओके। दूसरी आ जाती है क्या, मैटर Waves। मैटर Waves जनरली बहुत ही क्वांटम लेवल पे हम डिस्कस करते हैं मैटर Waves को। मैटर वेव क्या है, जो कि जो वेव क्रिएट हुई है बाय वाइब्रेशंस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स, राइट, बहुत ही छोटे लेवल पे, क्वांटम लेवल पे, तब हम मैटर वेव को, अ, पढ़ेंगे, ओके। तो डी ब्रॉगली ने, डिब्रॉय भी कहा जाता है इनके प्रोनाउंसिएशन को, डिब्रॉय भी कहा जाता है या फिर डी ब्रॉगली। तो डी ब्रॉगली ने पहले कंसेप्ट दिया था मैटर वेव का। ठीक है, इसके डिटेल में हम पढ़ेंगे कब, जब एटम्स एंड न्यूक्लियस वाला चैप्टर हम कवर करेंगे तब हम इसके डिटेल एनालिसिस डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, तो इस चैप्टर में हम जनरली पढ़ेंगे मैकेनिकल Waves के बारे में। मैक्सिमम इसी, इसी पे इसी टॉपिक पे हम डिस्कशन करेंगे पूरे चैप्टर में मैकेनिकल Waves के बारे में। तो मैकेनिकल Waves अगर है, ये अगर मोशन कर रही है, ये तो देखो जो आगे मैं बताऊँगा कि स्टैंडिंग वेव क्या है। तो जैसे कि यहाँ पे जो मेरी एक्सरसाइज है इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, एक स्टैंडिंग वेव क्रिएट कर रहा हूँ। स्टैंडिंग वेव मतलब एक जगह पे कहीं पे ये एंड हो रही है, लेकिन अगर ऐसा हो कि Wave Motion कर रहा हो, राइट, Waves किसी मोशन में है, ओके, तो मोशन ऑफ अगर Waves हम देखेंगे तो दो तरह से मोशन, मोशन हो सकती है, that is transverse wave motion and longitudinal wave motion. तो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल दो टाइप के हैं। ओके, अब इससे पहले भी हमें समझना पड़ेगा कि Wave Motion का मतलब क्या होता है। Wave Motion का मतलब है एनर्जी या मोमेंटम का ट्रांसफर होना एक जगह से दूसरे जगह तक। मोशन मतलब क्या होता है? मोशन मतलब चेंज इन प्लेस, राइट। अगर मैं अगर चल के जाऊँ यहाँ से यहाँ तक तो मैं क्या कहूँगा कि मैं मोशन में हूँ, या आपका क्या कहोगे कि सर मोशन में है, सर मूव कर रहे हैं इस प्लेस से उस प्लेस में। वैसे ही वेव का मोशन में हम क्या, क्या कहेंगे कि पार्टिकल ने जो एनर्जी ट्रांसफर किया एक जगह से दूसरे जगह तक, इसे हम कहेंगे क्या? मोशन, एनर्जी या फिर मोमेंटम का ट्रांसफर। ओके, अब ये कैसे होता है? जनरली मैं अपने मोशन की, अपने मोशन को कंसीडर करूँ तो मैं खुद चल के जा रहा हूँ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, तो ये मेरा मोशन है। बट अगर पार्टिकल का, अगर Waves का कंसीडर करते, Waves क्या करती, सपोज मैं एक वेव में जो एक वेव क्रिएट हो रहा है उसका मैं एक पार्टिकल हूँ, तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे बस अपने जगह पे ऑसिलेट करना है, अपने मीन पोजीशन पे ऑसिलेट करना है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, या फिर कुछ भी to and fro motion, back and forward motion, okay, oscillate करना है। और मेरे थ्रू, मेरे ऑसिलेशन के वजह से, मेरे वाइब्रेशन के वजह से जो मेरे पास वाला पार्टिकल है वो भी ऑसिलेट करेगा, ये भी ऑसिलेट करेगा, उसके पास वाला भी ऑसिलेट करेगा। तो इस तरह से जो है एनर्जी ट्रांसफर होगी, वो वेव का मोशन होगा, बट एक्चुअल में जो अपना पार्टिकल है वो अपने ही पोजीशन पे बना रहेगा। ठीक है, ये होती है वेव के मोशन की केस। अब इसमें भी दो टाइप्स आते हैं कि ट्रांसवर्स Wave Motion और Longitudinal Wave Motion। अब देखो पार्टिकल को अगर फिर से ध्यान से रखो कि मुझे एक पार्टिकल कंसीडर कर लूँ तो मैं टू एंड फ्रो मोशन किस तरह से कर सकता हूँ, लाइक ये एक ऊपर नीचे, राइट। अगर वेव इस तरफ जा रही है तो मैं ऐसे ऐसे करूँगा और या फिर ऐसे ऐसे करूँगा अपने मीन पोजीशन पे, राइट। तो कुछ उसी तरह का, इसी को अगर आप एग्जांपल में समझ के आप अगर ये समझ सकते हो कि ट्रांसवर्स Wave Motion क्या है।
In a transverse wave motion, the particles of the medium move perpendicular to the direction of the wave. मतलब वेव जिस तरफ जा रही है, सपोज वेव अगर इधर ट्रेवल कर रही है तो पार्टिकल इसके परपेंडिकुलर ऑसिलेट करेगा, ठीक है। और अगर इस तरह से ऐसा हुआ, इस तरह से Wave Motion हुआ तो उसे हम कहेंगे क्या, transverse wave motion. This result in the motion of crest and trough such as light wave. अब क्रेस्ट एंड ट्रफ क्या है ये भी मैं समझा दूँगा, पहले इसके एग्जाम्पल या फिर इसको विजुअलाइज करते हैं। तो सपोज करते हैं, देखो यहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल्स है, सारे पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, अपने अपने जगह पे ऑसिलेट कर रहे हैं। किसी भी एक पार्टिकल को कंसिडर करो, लेकिन एनर्जी जो है वो पूरी ट्रांसफर हो जा रही है, एनर्जी जो है वो पूरी ट्रांसफर हो जा रही है और ये एक वेव के फॉर्म में हो रहा है। Crest and trough, crest and trough कब कहा जाता है कि अगर ये इस तरह का वेव है जो साइनोसॉइडल है तो इसका एक क्या होगा, ऊपर उठेगा फिर नीचे जाएगा। तो ऊपर उठने को, इस पोजीशन को हम कहते हैं क्रेस्ट और नीचे वाले को हम कहते हैं ट्रफ, ठीक है। ये तो आपने पढ़ा ही होगा क्लास टेंथ में, नाइन्थ में। ओके, तो ये हो गया ट्रांसवर्स वेव। बात करते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव की, कि अगर पार्टिकल यहाँ पे परपेंडिकुलर हो रहा था वेव के डायरेक्शन के, तो हम कह रहे थे क्या, ट्रांसवर्स वेव। अब अगर परपेंडिकुलर ना है तो अगर parallel to the direction of the wave हो, particles of the medium move parallel to the direction of the wave, this results in region of compression and rarefaction like sound wave. तो light wave is an example of transverse wave and sound wave is an example of what? Example of longitudinal wave. अब लॉन्गिट्यूडनल वेव में देखो इसने क्या कहा कि transfer, uh, sorry, compression and rarefaction हो रही है, मतलब पैरेलल मूव कर। अगर मैं पार्टिकल हूँ तो मैं आगे गया पीछे गया, आगे गया पीछे गया, तो ये मेरा पोजीशन है, ये मेरा ऑसिलेशन है, मीन पोजीशन, ये मेरी मीन पोजीशन, ये मैं टू एंड फ्रो मोशन कर रहा हूँ और वेव जो है इसी तरफ जा रही है, मतलब जिस तरफ जा रही है उसके पैरेलली मैं टू एंड फ्रो मोशन कर रहा हूँ। तो इससे क्या क्रिएट होगा, अगर मैं आगे जाऊँगा मैं आगे वाले पार्टिकल को पुश कर दूँगा, फिर वो आगे जाएगा तो उसको पुश करेगा, फिर पीछे आऊँगा वो भी पीछे आएगा, राइट, पीछे पहले उधर से फोर्स आएगा, ऐसे करके पीछे आएँगे। तो इस तरह से कंप्रेशन एक जगह होगी जहाँ से सारे टकरा रहे, राइट, सारे पार्टिकल एक साथ टकरा गए, कंप्रेशन हो गया। फिर एक जगह आई कि सारे पार्टिकल अलग हो गए, रेयरफैक्शन हो गया, compression rarefaction, compression rarefaction. इसी तरह से एनर्जी जो है ट्रैवल करके जाएगी, ओके, या एनर्जी जो है वो ट्रांसफर होगी। फॉर एन एग्जांपल अगर मैं इसको विजुअलाइज करवाना चाहूँ आपसे तो कुछ इस तरह से हो रहा है। देखो एक पार्टिकल यहाँ पे टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है। अब आप देख सकते हो कि कुछ एक रीजन ऐसा बन रहा है जहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल जमा हो जा रहे हैं, राइट। इसे हम कहेंगे क्या, कंप्रेशन रीजन, जहाँ पे भी बन रहा है।
ठीक है, और जहां पे थोड़ी खाली हो जा रही है उसे हम कह रहे हैं क्या, रेयरफैक्शन रीजन। तो Sound Wave जो है इसी तरह से ट्रेवल करती है। Sound Wave क्या होती है कि आपने ड्रम बीट किया, ठीक है, या फिर कहीं पे गाना बज रही हो बॉक्स में या फिर डीजे में, तो क्या होती है उसके आसपास के एयर के जो पार्टिकल्स है वो इस तरह से मोशन होने लगता है उनका, because of the vibration. Okay, और इसी तरह से साउंड एनर्जी ट्रेवल करके हमारे कानों तक आ जाती है। फिर मैं बोल रहा हूँ कि वॉल्यूम बहुत तेज है, थोड़ा धीरे कर दो, राइट, कहते हैं ना हम। <laughs> ओके, चलो फिर ये समझ में आया कि Waves की मोशन किस तरह से होती है, transverse wave and longitudinal wave. Parameters to understand wave motion और पैरामीटर्स ऑफ Wave Motion. तो ये कुछ पैरामीटर्स है जिससे हम Wave Motion को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। पहला क्या है हमारे पास, वेवलेंथ। वेवलेंथ क्या होता है? फॉर एन एग्जांपल अगर ये मेरी वेव है क्रेस्ट एंड ट्रफ वाली, यानी कि ये एक साइनोसॉइडल वेव है। साइनोसॉइडल मतलब एक हार्मोनिक फंक्शन हम कह सकते हैं। हार्मोनिक फंक्शन यानी कि ऑसिलेशन में ब-, मैं बताया था कि साइन या कॉस के फंक्शन को हार्मोनिक फंक्शन कहते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से एक वेव जो है वो मोशन कर रही है। ओके, तो वेवलेंथ क्या होगा? वेवलेंथ को हम कहते हैं कि दो पार्टिकल वाइब्रेशन हो रही है। सपोज मैं वाइब्रेट हो रहा हूं और मेरे पास में कोई एक पार्टिकल है जो कि मेरे फेज में वाइब्रेट हो रही है। फेज मतलब, फेज मतलब सेम फेज को मेंटेन करके, अगर मेरी फेज है पाई तो उसकी भी फेज है पाई, राइट। ये एंगल, ये मैंने ऑसिलेशन में बता चुका कि फेज डिफरेंस क्या है। सेम फेज इन फेज कब कहते हैं? जब फेज डिफरेंस होती है even multiple of pi, right, तब उसे हम कहते हैं क्या, फेज डिफरेंस इन फेज में कह-, कहते हैं। तो सपोज करते हैं कि दो पार्टिकल इन फेज में है, राइट, मैं भी जिस तरह से ऑसिलेट कर रहा हूं मेरे साथ साथ वो भी ऑसिलेट कर रहा है, तो इन दोनों पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस को हम कहेंगे क्या, वेवलेंथ। थोड़ा और अच्छे से अगर समझे मैथमेटिकली या फिर थोड़ा विजुअलाइज करके अगर समझे तो क्या है वेवलेंथ, यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस को हम कहेंगे वेवलेंथ। ओके, और जिसे हम यहां से यहां तक भी कह सकते हैं, ये हो गई lambda, this is called wavelength lambda. Okay, चाहे आप ये भी बोल सकते हो, ये भी सेम है, ये भी सेम है, ठीक है। ओके, सो लैम्डा हमें समझ में आ गया। अच्छा, वेवलेंथ को डिनोट करते हैं विथ लैम्डा। वेव नंबर क्या है? वेव नंबर को हम डिनोट करते हैं न्यू बार से, nu bar, this is reciprocal of wavelength, 1 by lambda. Okay, lambda क्या है? एक वेवलेंथ है। लेंथ मतलब इसकी यूनिट क्या होगी? मीटर, न्यूटन मीटर, सेंटीमीटर, मतलब इसकी डायमेंशन जो होगी वो एल है। वेव नंबर है L to the power minus one, ये इसकी डायमेंशन हो जा रही है, ठीक है। समझ में आ रही है ना वेव नंबर क्या हो रहा है। अब बात करते हैं एम्पलीट्यूड की। तो जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है मैक्सिमम यहां से लेके ये वाली जो डिस्टेंस है, राइट, इसे हम कहते हैं क्या? एम्पलीट्यूड, ठीक है, maximum displacement, amplitude. Okay, amplitude को डिनोट करते हैं ए से, किसी किसी बुक में स्मॉल are से भी किया जाता है, कंफ्यूज नहीं हो। देखो फेज और फेज डिफरेंस में आपको ऑसिलेशन में ही बता चुका हूं, वही सेम चीज है। बात करते हैं पाथ डिफरेंस की। पाथ डिफरेंस मतलब दो Waves है, दो Waves है, दोनों के बी-, दोनों क्या कर रही है, मोशन हो रही है, दोनों के बीच के जो पाथ है उसको हम कहेंगे क्या? Path difference. ओके, समझ में आ गई क्या होती है। अच्छा, वेवलेंथ के साथ साथ एक और टर्म आ जाती है यहाँ पे, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आप सबको पता है कि क्या होती है, राइट। फ्रीक्वेंसी मतलब वाइब्रेशंस पर यूनिट टाइम और ऑसिलेशंस पर यूनिट टाइम। एक Particle किसी भी एक यूनिट टाइम पे या फिर पर सेकेंड में कितनी बार वाइब्रेट हो रही है, that is frequency. So 1 by time period हम लिखते हैं फ्रीक्वेंसी को और इसे डिनोट करते हैं न्यू से, ठीक है, न्यू से डिनोट करते हैं। ओके, नाउ फ्रीक्वेंसी को हम लैम्डा के फॉर्म्स में किस तरह से लिखेंगे? देखो अगर मैं वेव, अच्छा वेव अगर मोशन कर रहा है तो वेव की वेलोसिटी होगी कुछ, तो वेव की वेलोसिटी को मैं मानता हूं v, तो v कितना हो जाएगा? सपोज वेव यहां से यहां तक मोशन हो रहा है लैम्डा डिस्प्लेसमेंट, तो इसकी वेलोसिटी क्या हो? Velocity equals to speed equals to distance by time, right? Velocity equals to कितनी हो जाएगी? डिस्टेंस यानी लैम्डा, और इसे सपोज यहां से यहां तक जाने में जितना टाइम लगा उसे हम कह रहे हैं क्या? Time period capital T, time period capital T. ये क्या है? ये वेव का एक सर्कुलेशन या फिर एक पूरे फेज का टाइम पीरियड, राइट? 0 से 2 पाई का पूरा फेज, ये सब हम ऑसिलेशन में कर चुके हैं, मैं फिर से बता रहा हूं, ठीक है। तो उसे हम कहेंगे क्या? Time period. तो वेलोसिटी हम डिस्टेंस बाय टाइम यानी कि लैम्डा बाय टी लिख सकते हैं, ठीक है। और टी हम क्या जानते हैं? 1 by T is frequency, so v equals to lambda into frequency, so frequency equals to v by lambda, ठीक है। इस टर्म्स में हम लिख सकते हैं, कहीं कहीं पे फ्रीक्वेंसी को न्यू भी लिखा जाता है। समझ में आ गई बात क्या मैं कहना चाह रहा हूं? ओके, अगर पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं तो पाथ डिफरेंस है क्या? That is the path difference between the two waves और the between the two parts path travelled by the waves, right? तो पाथ डिफरेंस अगर लैम्डा का हो, सपोज ये वेव है, ठीक है, यहां से कोई दूसरी वेव स्टार्ट होती है, सपोज कर लेते हैं, ठीक, ठीक है, तो इन दोनों के बीच का पाथ डिफरेंस कितना हो रहा है यहां से यहां तक, that is lambda, and phase difference कितना हो रहा है यहां से यहां तक, दैट इज, ये जीरो से स्टार्ट हुई, ये 2 पाई से स्टार्ट हुई, तो फेज डिफरेंस कितना हो गया, दैट इज 2 पाई। इसका मतलब अगर पाथ डिफरेंस of lambda will contribute to phase difference of 2 pi. That means path unitary method, path difference of 1 will contribute to 2 pi by lambda phase difference. Path difference of delta x will contribute to 2 pi by lambda into delta x. ठीक है, और ये से हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे क्या, फेज डिफरेंस। ये हमें क्या बता रही है, फेज डिफरेंस बता रही है। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं delta phi that is phase difference equals to 2 pi by lambda path difference delta x. So this is a relation between phase difference and path difference. Okay, और फिर 2 phi equals to k delta x लिखा जाता है। अब ये k क्या है, k is 2 pi by lambda, इसे हम कहते हैं क्या, प्रोपगेशन कांस्टेंट। क्या कहते हैं, प्रोपगेशन कांस्टेंट। ओके, ये रिलेशन याद रखना, ठीक है। Phi equals delta phi equals to 2 pi by lambda into delta x. That is the relation between path difference and phase difference. Okay, बात करते हैं Harmonic Wave इक्वेशन की। Harmonic Wave मतलब जैसे मैं बताया था साइन या कॉस के टर्म्स में लिखे जाने वाला। अच्छा, साइन या कॉस के टर्म्स में कब हम लिख सकते हैं, जब उसमें जुड़ी जो Particle है वो ऑसिलेट कर रहा हो और वो सिंपल Harmonic Motion कर रहा हो, ठीक है। When a wave travels through a medium, particles of the medium oscillates about their position. If the oscillations are simple harmonic, then the wave is called harmonic. Okay, तो सपोज करते हैं ऐसी कोई वेव है जो एक्स एक्सिस की ओर, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की ओर ट्रैवल कर रही है, राइट, और उसकी डिस्प्लेसमेंट सपोज y दी गई है, तो उसकी जो डिस्प्लेसमेंट है उसकी इक्वेशन को मैं कैसे लिख सकता हूं, y equals to a sine omega t minus k x. अब के एक्स क्या है, ये, ये पूरा है क्या है, साइन के अंदर जो भी ये एंगल है इसे हम कहते हैं क्या, फेज, राइट। याद करो ऑसिलेशन के इक्वेशन में हमने लिखा था omega t plus phi, phi क्या है, फेज था, राइट, इनिशियल फेज। तो उस तरह से ये के है फेज, जहां पे के, के एक्स है फेज, तो ये जो के है ये क्या है, के आपको पता है क्या है, that is 2 pi by lambda, right. और इसे हम क्या कह रहे थे, इसे हम कह रहे थे प्रोपागेशन कांस्टेंट, कांस्टेंट। ओके, नाउ अगर बात करते हैं एक्स की, तो एक्स क्या है, पाथ डिफरेंस है। ए आपको पता है एम्पलीट्यूड है, ओमेगा क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, अच्छा, के जो प्रोपागेशन कांस्टेंट है उसको कभी-कभी हम, या फिर उसे नॉट कभी-कभी, उसे हम एंगुलर वेव नंबर भी कहते हैं। ओके, किसी किसी बुक में एंगुलर वेव नंबर लिखा रहता है। ओके, अगर ये negative x positive x axis में ट्रेवल कर रही है तो हम इतना, हम ये इक्वेशन हम लेते हैं। अगर if travelling in negative x direction और नेगेटिव एक्स डायरेक्शन, इस समय पे हम क्या करेंगे, y equals to A sine omega t plus k x करेंगे। ओके, समझ में आ गई बात। इसी Harmonic Wave को हम दो और तरीके से ऑल्टरनेट वेज में लिख सकते हैं, y equals to A sine two pi into t by t minus x by lambda और y equals to A sine two pi by lambda into V T minus x. Okay, इस तरह से हम दो ऑल्टरनेट वेज में इस इक्वेशन को लिख सकते हैं। Okay, Particle velocity and acceleration. तो जो पार्टिकल मूव कर रही है या फिर ऑसिलेट कर रही है उसकी वेलोसिटी क्या है, Acceleration क्या है, उसे हम थोड़ा समझेंगे। ठीक है, सपोज करते हैं y वो फंक्शन है या फिर y डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वेव का, right. So y equals to क्या है, this is the function of x and t, right. X और t का ही फंक्शन है जिसे हम y लिख के लिखते हैं क्या, a sine omega t minus k x. ठीक है, अब अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूं with respect to t, we will get the particle velocity del t del y del t. क्या किया हमने, हमने यहां पे किया partial differentiation with respect to t. हमें क्या मिलेगा, a sine, sorry not sine, sine का डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है, कॉस हो जाता है, कॉस ओमेगा, अच्छा ओमेगा भी आएगा, मतलब a omega cos omega t minus k x, यही मिलेगा। और इसे हम कहेंगे क्या, Particle velocity. अगर Particle velocity मैक्सिमम देखे तो, तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी इसकी, सिर्फ ए ओमेगा। ठीक है, क्योंकि इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो cos omega t minus k x है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू 1। ओके, समझ में आ रही है। सो ये हो गई क्या, पार्टिकल की मैक्सिमम वैल्यू। अब अगर मैं इसका स्लोप निकालूं, मतलब किसका, डिस्प्लेसमेंट कर्व का स्लोप निकालूं, मतलब y equals to A sin omega t, तो ये इक्वेशन जो है इसकी ग्राफ कुछ हार्मोनिक कर्व जैसा इस तरह दिखेगा। इसकी मैं अगर स्लोप निकालना चाहूं तो कैसे निकाल सकता हूं, ये क्या है y, ये क्या है x, तो डेल y डेल x होगा स्लोप, तो del y that is slope of डिस्प्लेसमेंट कर्व ये कितना हो सकता है, डेल वाई डेल एक्स, ठीक है। तो डेल वाई डेल एक्स को मैं कैसे लिखूं, राइट, इसको मैं लिखने के लिए क्या कर सकता हूं, इसका सॉरी इसका differentiation with respect to x, तो इसका डिफरेंशिएशन में माइनस के ए कॉस ओमेगा टी माइनस के एक्स, ठीक है, समझ में आ गई। सिर्फ ये वाले टर्म का डिफरेंशिएशन होता हुआ दैट इज माइनस के, ओके। अब इसकी अगर मैं, ये तो स्लोप है, तो इसकी मैं अगर मैक्सिमम वैल्यू लिखूं तो क्या आएगा, K A, simply K A will be the maximum value of this one, okay. अब देखो इसे अगर मैं मानता हूं इक्वेशन वन, इसे अगर मैं मानता हूं इक्वेशन टू, तो इनमें से मुझे क्या मिल सकता है, ए की वैल्यू मिलेगी। तो ए की वैल्यू क्या होगी, वन बाई के into del Y del x, ये तो मैं लिख सकता हूं ना। तो उस ए की वैल्यू का अगर मैं यहां पे पुट करूं, that is particle velocity V P, ये वाली, ठीक है, particle velocity, maximum particle velocity V P equals to A के जगह पे मैं कौन सा वैल्यू पुट कर रहा हूं, ये वाली, that is one by K into del Y del X, और यहां पे क्या है, ओमेगा। तो इसे मैं सिंपली ऐसे लिख सकता हूं, P equals to omega by K into del Y del X, ठीक है, इस तरह से मैं लिख सकता हूं। Okay, sorry this is minus K, right, minus K है ना, तो यहां पे भी एक माइनस आ जाएगा, राइट, माइनस आ जाएगा, है ना, इसकी मैक्सिमम वैल्यू माइनस के ए होगी। ओके, नाउ अब देखो VP equals to minus omega by K del Y del X, ये क्या है, स्लोप, ये क्या है, Particle velocity. ये वाली जो टर्म है ना माइनस ओमेगा बाई के, इसे हम कहते हैं V, that is wave velocity. क्या कहते हैं, वेव वेलोसिटी। तो इसका मतलब maximum particle velocity, particle, oh, particle velocity को हम minus of wave velocity into slope लिख सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। ओके, समझ में आ गई बात। अगर Acceleration की बात की जाए, Acceleration ऑफ द Particle, ये क्या है, दो बार differentiation of the displacement term, ठीक है। तो अगर मैं इस टर्म का दो बार डिफरेंशिएशन करूं, पहला डिफरेंशिएशन करूंगा तो मुझे ये आएगा A omega cos omega t minus K x. फिर से मैं टी के रिस्पेक्ट में इसी टर्म को डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या आएगा, A omega square, sorry minus A omega square sine omega t minus K x. So minus A omega square sine omega t minus k x. This is the acceleration of the particle. Okay, और इसी की मैक्सिमम वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस ए ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, sine omega t minus k x. अच्छा देखो एक और इंटरेस्टिंग थिंग है कि ये जो a sine omega, sorry, a sine omega t है ना, यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर को अगर एक ओमेगा को मैं बाहर निकालता हूं तो ये जो a omega sine, sorry omega square को अगर मैं बाहर निकालता हूं तो मेरे पास क्या बचेगा, a sine omega t minus k, that is why. So हम सिंपली ओमेगा स्क्वायर वाई लिख सकते हैं, ठीक है। और इसकी अगर maximum value, maximum acceleration of the particle find करना हो तो ये डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम वाई क्या है, एक्चुअल एक डिस्प्लेसमेंट है, राइट। वाई इक्वेशन में पूरा क्या बता रहा है, डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन है। तो y की मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब हो सकती है, इस पीक पे, और इस पीक को डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, एम्पलीट्यूड कहते हैं। तो इसलिए minus omega square a will be the acceleration of the particle, maximum acceleration of the particle. समझ में आ रही बात? तो ये हमने देखा क्या Particle velocity या Particle Acceleration. उसके साथ साथ हमने ये भी समझा कि वेव वेलोसिटी क्या है, माइनस ओमेगा बाई के। के क्या है, प्रोपेगेशन कांस्टेंट, ओमेगा क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। गुड। तो अगर एक वेव का मोशन हो रहा है तो वो कुछ एक कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करती है, राइट। तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे दी गए हैं, या फिर इसको मैं समझा के बताता हूं कि the main characteristics of wave motion की किस किस कैरेक्टरिस्टिक्स, या फिर अगर मोशन हो रही है तो उसमें क्या क्या फॉलो हो रहा है। <coughs> सॉरी, देखते हैं कि पहली बात तो in wave motion the particles of the medium vibrate about their mean position, the particles of the medium do not move from one place to another. ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं, इसको ज्यादा डिटेल में समझने की और जरूरत नहीं है। दूसरी क्या है, wave motion travels at the same speed in all direction of the medium. Okay, the speed of wave depends on the nature of the medium which travels through it, in which it is traveling. Okay, तो ये देखो, ये जो बात की गई है in all direction the speed, the speed of the wave is same. मतलब अगर जैसे मैं पिछले वाले इक्वेशन में यहाँ पे जैसे Waves के बारे में बात कर रहा था तो मैं एक डायरेक्शन पर्टिकुलर ले लिया था कि एक्स डायरेक्शन में इसकी मोशन हो रही है, बट Wave Motion की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है ना कि वेव जितने वेलोसिटी से एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है वाई डायरेक्शन में भी उतने ही वेलोसिटी से मूव करेगा, जेड में भी उतने ही वेलोसिटी से मूव करेगा, provided the medium is same. ठीक है, मतलब अगर Sound Wave, फॉर एग्जांपल मैं Sound Wave लेता हूं, Sound Wave लेता हूं तो अगर एयर है, एयर उसकी मीडियम में है, मतलब एक खाली जगह है, कोई एयर है, वहां पे Sound Wave जितनी वेलोसिटी से ट्रेवल करेगी हर डायरेक्शन में उतनी वेलोसिटी से ट्रेवल करेगी, और इसकी वेलोसिटी जो है वो डिपेंड करेगी किस पे, मीडियम पे। मतलब एयर में साउंड की वेलोसिटी कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकेंड। ये होती है साउंड की वेलोसिटी, इतनी स्पीड से साउंड चलती है। ओके, और वाटर में अगर वाटर मीडियम है, नीचे में जाके किसी के अगर फोन वाइब्रेट हो रहा है, किसी के फोन में अगर गाना बज रहा है, उसको मैं पानी में डाल दिया, राइट, तो उसमें इसकी वेलोसिटी डिफरेंट हो जाएगी, तब आपको अजीब तरह से साउंड सुनाई देगा। ओके, तो ये है मीडियम पे डिपेंड करती है क्या साउंड की वेलोसिटी। ओके, ये एयर में है, ठीक है, एट रूम टेम्परेचर ये लिया गया 332 मीटर पर सेकंड। बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, during a wave motion energy is transferred from one medium to another medium, ठीक है, वन मीडियम टू अनदर, ये हो सकता है। There is no transfer of matter through the medium, matter का ट्रांसफर नहीं हो रहा है, सिर्फ एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है। Okay, during wave motion the medium does not move as a whole, only the disturbance travel through the medium. अब ये डिस्टरबेंस क्या है, ये जो हमने सबसे फर्स्ट हमने समझा था Waves में, जैसे कि एक पानी है, रेस्ट पे है, अनडिस्टर्ब्ड है, उस पे मैंने एक बूंद गिराई, एक ड्रॉप गिराई, एक पत्थर डाली, तो क्या हुई, वो रिपल्स क्रिएट हुई, राइट, रिपल्स क्रिएट हुई। इसका मतलब क्या है, ये एक डिस्टरबेंस है, ठीक है। मीडियम कहीं नहीं मूव कर रहा है, मीडियम जो है पानी अगर मीडियम है तो वो कहीं मूव करके नहीं जा रहा है, सिर्फ क्या हो रही है, उसमें एक डिस्टरबेंस आ गई, ठीक है। समझ में आ रही बात कि ये मेन कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करता है Wave Motion में। ओके, बात करते हैं साउंड की या फिर Sound Waves की। तो Sound Wave मैंने क्या कहा था, एक Longitudinal Wave होती है, राइट। Longitudinal Wave का एक, एक एग्जांपल है Sound Wave. तो साउंड एक्चुअल में क्या होती है, साउंड मतलब एक वाइब्रेशन। क्या कोई एक वाइब्रेशन से क्रिएट हुआ जो एनर्जी है, दैट इज साउंड। ओके, जैसे कि यहाँ पे ड्रम है या फिर ये ड्रम स्टिक का जो प्लेट्स रहते हैं उसको अगर मैं हिट करूँ तो एक जोर से साउंड आती है, जोर से साउंड आती है। गिटार के स्ट्रिंग्स को आप, आ, स्ट्रिंग्स को आप लाइक प्ले करो तो उससे साउंड निकलती है। तो ये जो साउंड है ये हमारे कानों तक एज ए एनर्जी ये फ्लो कैसे हो रही है, ये मैं थोड़ा सा समझाता हूं आपको। तो क्या हो रही है यहाँ पे, जैसे ये हिट हुआ, ठीक है, इस टाइप को हिटिंग इंस्ट्रूमेंट्स को हम कहते हैं क्या, परकशन इंस्ट्रूमेंट, राइट। तीन तरह के इंस्ट्रूमेंट होती है, एक होती है ब्लो इंस्ट्रूमेंट, मतलब जिसे हम, आ, आ, क्या करते हैं उस पर एयर ब्लो करते हैं, जैसे कि फ्लूट हो गई, बांसुरी, राइट। दूसरी आती है string instrument, sitar, guitar, violin. Then आती है परकशन इंस्ट्रूमेंट जिसे हिट करके बजाया जाता है। तो सपोज मैंने एक एग्जांपल लिया है परकशन इंस्ट्रूमेंट का, क्या हुआ, जैसे मैंने हिट किया ये प्लेट जो है, ये मेम्ब्रेन जो है, ये वाइब्रेट होने लगी। वाइब्रेट होने लगी तो इसके आसपास की जो एयर है उसके जो पार्टिकल्स है वो भी क्या हुए, वाइब्रेट होने लगे, ठीक है। वाइब्रेट होने लगे तो एक इस तरह से मोशन उनका होने लगा, वाइब्रेट होने लगे, मतलब ऑसिलेशन करने लगे, that is compression and rarefaction में ये ऑसिलेशन होने लगा। कुछ एक फ्रीक्वेंसी से ये वाइब्रेट हो रही है, ठीक है। अब इसकी वजह से जो इसके आसपास की एयर है उसमें क्या हुई, देखो कंप्रेशन हो रहा है मतलब वॉल्यूम इसकी घट जा रही है, वॉल्यूम घट गई, प्रेशर बढ़ गई, राइट। तो एक प्रेशर और वॉल्यूम का यहाँ पे चेंज, एक खेल चल रहा है कि कहीं पे प्रेशर कम, कहीं पे प्रेशर ज्यादा, कहीं पे वॉल्यूम कम, कहीं पे वॉल्यूम ज्यादा, ये चल रहा है, ठीक है। तो एक तरह से चेंज इन प्रेशर आ रही है, चेंज इन वॉल्यूम आ रही है, और इसी वजह से चेंज इन डेंसिटी भी आ रही है। जहां पे रेयरफैक्शन वहां पे डेंसिटी कम, जहां पे कंप्रेशन वहां पे डेंसिटी ज्यादा, राइट। पार्टिकल्स जहां पे एक साथ रहेंगे, जुट के रहेंगे, वहां पे हम क्या कहेंगे, डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है। <coughs> मास पर यूनिट वॉल्यूम ही तो डेंसिटी होगी। अगर यहाँ पे पार्टिकल बहुत ज्यादा है मतलब मास ज्यादा है पर यूनिट वॉल्यूम में, ठीक है, तो डेंसिटी भी बढ़ेगी घटेगी। तो यहाँ पे वॉल्यूम, प्रेशर, डेंसिटी, इस सारा एक एयर में चेंज होने लगा, राइट, एक डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया, ठीक है। और इसी वजह से क्या हो, डिस्टर्बेंस की वजह से एनर्जी जो है इस वेव के थ्रू फ्लो होके कहां तक, हमारे कानों तक आ जाती है, ठीक है। अब देखो मैंने एक बात की फ्रीक्वेंसी की, किसी एक फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट हो रहा है, तो सपोज करते कोई भी एक फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट हो रहा है और वो फ्रीक्वेंसी हमारे, हमारे कान के ईयर ड्रम्स को वाइब्रेट करके गई, ठीक है, ईयर ड्रम्स को वाइब्रेट कर दी, तो मुझे सुनाई दिया क्या, साउंड। ट्रेवल क्या हुई, साउंड एनर्जी। बहुत ज्यादा वाइब्रेशन होगा, बहुत ज्यादा आवाज आएगी तो हमारे कान में ज्यादा एनर्जी आएगी, दैट मीन ज्यादा जोर से सुनाई देगा, राइट। तो ये एनर्जी की एक रेंज है, that is called the audible range. So 20 hertz से 20 हर्ट्ज क्या है, हर्ट्ज है यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो अगर 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, ये इस रेंज में, इस रेंज में अगर फ्रीक्वेंसी हो साउंड की तो हमें सुनाई देगा, that is called audible range, तो हमें सुनाई देगा, ठीक है। अगर 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा हो तो उसे हम कहेंगे अल्ट्रासाउंड। क्या कहेंगे, अल्ट्रासाउंड। इससे ज्यादा ग्रेटर देन 20 किलो हर्ट्ज, इसे हम कहेंगे क्या, अल्ट्रासोनिक साउंड, अल्ट्रासोनिक साउंड। और इससे अगर कम हुआ, लेस देन 20 हर्ट्ज, तो उसे हम कहेंगे क्या, इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक और इंफ्रा साउंड जो भी कह सकते हो। ओके, तो जो ह्यूमन ईयर है, जैसे हम जैसे जो, जो इंसान है वो सिर्फ इतने ही रेंज में सुन सकती है, ठीक है, इससे ज्यादा या फिर 20 से कम, ये अगर कुछ इस तरह से वाइब्रेशन हो तो हमें वो सुनाई नहीं देगा, ठीक है, ये हमारी ऑडिबल रेंज है। ओके, बात करते हैं ट्रांसवर्स वेव की स्पीड के बारे में। तो जो Speed of Transverse Wave है वो दो चीजों पे डिपेंड करती है। जो वेलोसिटी या फिर Speed of Transverse Wave that depends upon mass density. Mass density को हम लिखते हैं म्यू से। सो म्यू मतलब मास पर यूनिट लेंथ, ठीक है, लीनियर मास डेंसिटी जिसे हम कहते हैं। ओके, लीनियर मास डेंसिटी पे डिपेंड करती है और साथ ही साथ tension on in the string. अच्छा, ट्रांसवर्स वेव कैसे क्रिएट होता है? ट्रांसवर्स वेव मतलब जो ट्रैवलिंग वेव है, मतलब, मतलब कि जब पार्टिकल परपेंडिकुलर हो रही है। ओके, तो जब सपोज करते हैं किसी एक स्ट्रिंग है उसकी टेंशन है, जैसे मैं ट्रांसवर्स वेव क्रिएट कर रहा था जब मैं एक्सरसाइज कर रहा था रोप वाली, राइट, तो स्ट्रिंग में जो टेंशन है उससे ये प्रोपोर्शनल होगी इसकी स्पीड और किसके लीनियर मास डेंसिटी से प्रोपोर्शनल होगी। तो इसे हम प्रूफ कर सकते हैं कि इसकी इक्वेशन जो आएगी उसे हम इस तरह से प्रूफ कर सकते हैं। देखो मैं ये इसका डेरिवेशन में नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। ये आप किए हो यूनिट्स एंड मेजरमेंट चैप्टर में बाय डायमेंशनल एनालिसिस के हम यहाँ से इसके इक्वेशन को डिराइव कर सकते हैं। तो इसकी जो, अ, वेलोसिटी की आती है, ट्रांसवर्स वेव की वेलोसिटी वी टी अगर मैं लिखूं, इसकी जो इक्वेशन आती है that is k equals to T by mu, ठीक है। के क्या है, कोई एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है और बाय सम अदर मेथड हम के की वैल्यू को अज्यूम कर लेते हैं 1। सो ट्रांसवर्स वेव की जो वेलोसिटी है that is T by mu, ये लिखते हैं हम। Okay, so this is a very important equation कि ट्रांसवर्स वेव की अगर स्पीड की बात की जाए, वेलोसिटी की बात की जाए, तो आप इस इक्वेशन से कैलकुलेट कर सकते हो। बात करें अगर लॉन्गिट्यूडनल वेव में तो वहां पे क्या हो रहा था, कंप्रेशन एंड एयर फ्रैक्शन। जैसे कि Sound Waves के केस में कंप्रेशन एयर फ्रैक्शन में हम क्या देख रहे थे कि एक डेल्टा पी हो रहा था, that is change in pressure हो रहा था, ठीक है, चूंकि वो एयर वाला मीडियम है, राइट। या फिर साउंड किसी, किसी ऑब्जेक्ट का अगर देख लो, उसके आसपास का जो ऑब्जेक्ट, मतलब कि जैसे मैं ड्रम बता रहा था, उसको हिट किया तो वो वाइब्रेट हुई, उसके आसपास के एयर के मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट हुए एंड हेंस प्रेशर चेंज हुआ पास में। फिर और क्या चेंज हो रहा था, delta V by V, that is change in volume भी हमें देखने को मिल रहा था। चेंज इन वॉल्यूम देखने को मिला कब, जब फ्रैक्शनल चेंज, इसे हम कहेंगे क्या, fractional change in volume. Okay, ये फ्रैक्शनल चेंज इन वॉल्यूम किसके वजह से आया? प्रेशर के वजह से, ठीक है। तो इसको मिला के मैं ये कह सकता हूं कि पूरी की पूरी जो बल्क मॉड्यूलस है बी, बी क्या है? बल्क मॉड्यूलस, वही चेंज हुई। बल्क मॉड्यूलस क्या होती है? Delta P by delta V by V, ठीक है। ये बल्क, बल्क मॉड्यूलस चेंज हुई। और जो वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव है वीएल, वो क्या बल्क मॉड्यूलस एंड डेंसिटी पे डिपेंड करती है, डेंसिटी और बल्क मॉड्यूलस पे डिपेंड करती है। इसको प्रूफ करेंगे कैसे? वैसे ही प्रूफ करेंगे ए बी लिख के, राइट, जैसे डायमेंशनल एनालिसिस में लिखते हैं। क्या है सिंपल सी मेथड क्या है, देखो वेलोसिटी की डायमेंशन क्या है, M L minus, sorry L minus one T, ठीक है, ये हो सक-, होती है metre per second, sorry L T minus one, not, uh, L minus one T, L T minus one, ये होती है वेलोसिटी की डायमेंशन। बल्क मॉड्यूलस की डायमेंशन को लिखेंगे, डेंसिटी की डायमेंशन को लिखेंगे, पावर से कंपेयर कर देंगे तो हमें मिल जाएगा, राइट। तो वैसे ही करके हमें जो लॉन्गिट्यूडनल वेव की जो वेलोसिटी की इक्वेशन आती है that is K equals to B by rho, that is bulk modulus by density, okay. And K को हम कंसिडर करते हैं कांस्टेंट को 1, so we can simply write B by rho, ठीक है। अगर वेलो-, अ, जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो किसी सॉलिड के अंदर, अब सॉलिड के अंदर कैसे हो सकता है लॉन्गिट्यूडनल वेव? सपोज करते हैं ये किसी आयरन का है, ये किसी मेटल का बना हुआ, अगर मैं इसे यहां से अगर मैं एक हिट करूं तो ये क्या होगी, इसमें इसके अंदर लॉन्गिट्यूडनल वेव क्रिएट होगा, राइट, साउंड ये वाइब्रेट करने लगेंगे सारे पार्टिकल, राइट। तो इस तरह से अगर लॉन्गिट्यूडनल वेव को अगर मैं कंसीडर करूं इन सॉलिड, तो उस केस में बल्क मॉडुलस को हम हटा के लिखते हैं simply Young's modulus by density, right. Students, इस वीडियो में हमने पढ़ा है first part of the chapter waves के बारे में। आगे इसके और भी कंसेप्ट्स हम समझेंगे, तब तक के लिए LearnoHub के साथ बने रहिए क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है। So thanks for being here and have a great day.